वाहे गुरू साहे बुर्जीयो गुरू नानक आमद नरायन सरूप हमाना निरंजन निरंकार रूप गुरू नानक आमद नरायन सरूप हमाना निरंजन निरंकार रूप सगल दुआर को छाड़ के गहे उतुहार दुआर बाहे गहे की लाजयास गोबिन्द दास तुहार सगल दुआर को छाड़ के गहे उतुहार दुआर गोबिन्द दास तुहार सतनाम स्रीवाहे गुरू साहिब जीर ले तुरकन ते मास जो खावै बेन गुर बचने गीत जो गावै तिया राग सुनें चितलाई लाल सुनों सुजान पुर जाई ले तुरकन के मास जो खावै वाहे गुरुजी का खालशा वाहे गुरुजी की फते परमसनमान जोग सत्गुरां दी साजी अते निवाजी गुरु का खास रूप गुरु खालशा गुरसंगत जीओ आपा सरबत माई पाई शाम दी संद्या दे वेले सत्गुरु साहिब जी दे हजूर पावन दरबार दिया हाजरिया पररे हां सत्गुरु साहिब जी दी पावन मर्यादा नो सिखन दे लई जीवन दे विच तारन करन दे लई सत्गुरु साहिब जी दे चरन कमला दे पास अरदास बेनती करके जो पावन गुरु की दसी हुई रहत मर्यादा है उसनों पाई से पाई नांदलाल साहिब जी दे पावन गुरंध स्री तनखाह नम साहिब दे राही सिख रहां जान रहां सत्गुरु साहिब जी ने जिमेवी पाई नांदलाल साहिब जी नों अग्गे गुरु सिखां दी रहत बारे बचन दसे उसनों जिमेवी बचन आरे हन पड़ी शर्दा पावना दे नाल गुरु साहिब जी दे बचना दे उपर विश्वाश प्रोसा शर्दा रख दिया होया स्रवन करना करिये जी सद्गुरु साहिब जी पाई नांदलाल साहिब जी नों अखन लगे के पाई नांदलाल जी जेड़ा मनुख गुर्शिक हो करके गुरु का पावन अम्रत दा बाटा अम्रत दी पावल शक करके ओस्तो बाद ए जेड़ी माड़ी रिती है अपने जीवन दे अंदर तारन करता है ओ केड़ी है के अपने जीव दे स्वाद दे लई तुरकां दे कोड़ों जेड़ा मास लेके ओ खाना करता है जेड़ी जीव हत्या है ओस नू अपनी जीव दे स्वाद दे लई अपने मान दी इशावादी पूर्ते दी ले जेड़ा करता है लाल सुनो सो जामपुर जाए पाई नाद लाल साहिब जी तुसी सुनना करो ऐसा जेड़ा गुर्सिख है ओ जमादी पूरी नो जावेगा गुर्मट दा जीड़ा दाइरा है ए बड़ा ही विशाल है जेसदे करके एक पाकता एतादा है अपर पूर्बाव पौंदियाने पर एक ऐसे वी अवस्था औधी है जदो खान पीड़ियान और सूसार दियान होर जीड़ियान रहो रिती तियाने ऐसे अवस्था बन जान दी है कि कोई वी गल कोई वी विचार फिर प्रबावत ने कर दी आम पावन गुर्बानी दे अंदर ए बचन असे पढ़ दे हां कि मास मास कर मूर्ख चगड़े कि ए जड़ा मास खाना जा नहीं खाना एस दी विचार करनी ही मूर्ख दी गल है गुर्मत दा जड़ा सिदात है गुर्मत दी जड़ी विचार है ओ इन शोटियां विचारां तो अग्ये जाके शुरू हुंदी है आज दे समय दे विच आपाँ वेख देया के बहुते सिख असी इन गल्ला दे विच ही उलजे पए हाँ जिनना दा विचार बहुत शोटे रूप दे विच है आम सवाल ए हुंदे ने के जड़ो पावंस रूप नू गुर्दवारा साहिब तो करे लेके जाना उदों पैरां दे विच जोड़ा पौणा जा नहीं पौणा इतना दिया जिड़िया शोटिया विचारा ने असी उन दे विच उलजे के रह गया गुर्मत दी जेड़ी विचार सी गुर्मत दा जेड़ा सिदहात है ये इन शोटिया विचारा तो किते जाके अगे शुरू हुंदे इसलिए मास खान और ना खान दे लई पावन गुर्बानी दा ये उपदेश है और गुर्मत दी ए सिखिया है के गुर्सिखा ने सिर्फ दो नशे करने हन संसारी तार ते जेड़ा नशा है ओ है रुटी दा ते अधियात्मिक तार ते जेड़ा नशा है ओ है नाम दा नाम खुमारी नान का चड़ी रह दिन रात ओ जड़ी खुमारी है संसारी जड़ियां श्रापबाने ओ शाम नो पीवी एते स्वेरे ले जन्दियां ने पर नाम दी खुमारी जदों मी चड़ जन्दियां फिर पामे सीस दे उपर आरा फिर जावे पामे रंबियां फिर जान फिर पावें सीस ताड़तो जुदा हो जावें फिर कोई परवाद नहीं एजली गुर्सिखा ने ये जड़े दो नशे ने रोटी और नाम दा इना नू करना है बाकी जड़ियां चीजाने वस्तुआने ओ साड़े सरीर नू पालन दे लई हान जे सब कुछ मिल रहा है मिलन दे बावजूद वी जे जीव हत्या करके मास खाना ताँ ओ गुर्सिखा देली माड़ी गल है क्योंके सद्गुरु साहिव जी दी पावन गुर्बानी दा एस धान्त है के जेड़ा तर्म है ओ कड़े भी जीव हत्या करके नहीं प्रापत कीता जा सगदा जीव बद हो सो तर्म कर थाप हो अतर्म कहो के सपाई के जे तुसी जीवां दी हत्या करके फिर आख देयों के असी तर्म दी रहो रिती अपना रहे है फिर पगत कबीर साहिव जी कहने दे के मैंनो एवी दसना करो फिर अतर्म केड़ा है जे जीव हत्या करनी तर्म है ते फिर अतर्म केड़ा है उवी दसना करो सो एसलाई सत्गुरु साहिब जी आखन लगे के ए जिड़ा तुरकां दे कोड़ों ले करके जिड़ा मास है जिड़ा भी खाना करता है ऐसा जिड़ा गुर्षिख है वो जमादी पुरी नू जावेगा के गुरु दे बचना नू गाए तो बिना होर जेड़े गंदे गीत हन उना नू गौणदा है कई दास ने देखे हन के रागी सहबान मी ऐसे तुरपे ने जेड़े शब्द गौणदे गौणदे गुरु के शब्दान नो तोड करके गीता नो ही गौणआ शुरू कर दिन दे आम वीडियो शोशल मीडिया दे उपर ने एसलिए जेड़ा गुर्मत दा सिदात है वो सद्गुरु साहिवजी दासरे हना के बेन गुर बजनी गुरु के बजना तो बिना क्योंके ए जेड़ा कीरतन है शब्द कीरतन एक बड़ी पुजितर चीज है जेस हर्मोनियम दे उपर असी पावन गुर्बानी पढ़ देया उसे हर्मोनियम दे राही गीता नू गौना कोई सुबा दी गल नहीं हुंदी जेड़ा भी इस पर कारदा है लाल सुनो सो जामपुर जाए ते पाई नांद लाल जे सुनना करो ऐसा करन वाला जमादी पुरी नू जावेगा ते जेड़ा गुर्षिख हो करके औरत दिया हो रहिया जिड़िया गला ने उना नू कन लाके सुनदा है किसे भी माता पैन दे बारे कोई गल कर रहा होए ओस नो सुन के विच्चों अनांद लेना बड़ा चित ओस दे विच जेड़ा जोड़दा है सत्गुरु साहिब जी आख दे हान के पाई नांद लाल जी सुनना करो ओ जमादी पुरी नू जावेगा सत्गुरु साहिब जी अखीर दा जेड़ा सिदांत दर्शों दे हान के जेड़ा वी ए माडियां कुरीतियां नू करना करदा है सो जम पुर जाए ओस दा जेड़ा जाए मैने जेड़ा जन्म है ओ जमादी पुरी दे विच होना करेगा सत्गुरु साहिब जी नू पाई नंदलाल साहिब जी आखन लगे के सत्गुरु जी ओ गुर सिखां दी जेड़ी होर रहत है ओस दे बारे भी दसना करो तां सत्गुरा ने बचन आखे के रहत बिन साद कहावे जेड़ा कोई रहत रखदा ने ते बारी लबास पाके अपने आपनों साद अखवांदा है संद अखवांदा है ऐसा जेड़ा मलुख है ओस दी बाबत दस दे हाना पर जिन नाही रूप ते अपना जेड़ा रूप है ओ वेखदा नहीं है के असल दे अंदर तेरा मान जेड़ा ओ मलीन है बारी तोर ते तेरा जेड़ा पाया होया लिबास है ओ की करेगा सद्गुरु साहिब जी आखन लगे के पाई नांद लाल जी सुनना करो कपट करन ते लाल जी पली बनें तिस चूप के ओ जेड़ा मनुख है ओ कपट करन दे नाड़ों ओस दा चुप रहना किते जादा ठीक है विदवान पुर्ष ए गल आख दे हन के जे कोई गल ना ओंदी होवे जे कुछ पता ना होवे ते चूप रहना जादा वदिया गल है पावन गुर्बानी दा बजन है जित्थे बोलन हारी है तित्थे चंगी चूप जित्थे साड़ा बोलना हार जावे उत्थे फिर चूप करना जादा बेतर है जादा वदिया है दार्सनिक एक गल लिख दे हाना के जेड़ा संसारी तौर ते सानू रोना ओंदा है ते तार्मिक तौर ते जेड़ा वेराग ओंदा है इदो में शब्द समझन देली एको जे हन रोना ते वेराग करना रोना मनोख नू कदो ओंदा है जेस वेले साटे जेड़े शब्द ने उक मजोर पैजान कोई वी अपने गल कैन दे ले शब्दा नू कोई था ना मिले कोई टकाना ना मिले के हुण शब्द केड़े बोले जान ओदों मनुखनों रोना ओंदाए उसे तरह ही तार्मिक दुनिया दे वेच हुंदाए के जदों साटा गुरु दे नाल प्रेम ही इनना बज जावे पर मेशर वाहि गुरु दे नाल प्रीती ही इननी जुड जावे के जड़े शब्द ने ओ कमजोर पैजन काट रह जान ओदों फिर वेराग दे जड़े हंजू ने ए मनुखनों आउंदेया इथे साटगरु साहिब जी आख दे हना के जड़ा किसे दे नाल बोल के विचार करके ठकी ठोरी मारन दे नालों ता ये चंगा है पली बने तिस चूप के ओसदा चुप रहना चंगा है जाँ एसदा पाव अर्थ ए है के जेड़ा इस परकार कप्ट करदा है पली बने तिस चूप ओसदे नालों ओसदे नाल चुप रहना चंगा है पावन गुर्बानी दे अंदर सिरी पगत कबीर साहिब जीवी एदा दे बजन लिख देने के जेड़ा मनोख जो प्रभ किये पगत ते बाहज तेनते सदा डराने रही है के जेड़े मनोख प्रमेशर वाहे गुरू ने पगती तो बिना पैदा किते या जेड़े नाम नहीं जप दे गुर्दवारा साहिब नहीं हों दे गुर्बानी नहीं पढ़ दे तरम दे गल नहीं कर दे ऐसे जेड़े मनोख ने पगत कबीर सहब जी कहन दे उना दे कोड़ों डर के रहु उना दा पदा नहीं के उना दा केड़ा लच्छन तो हाटे विच आ जाना है एसलिए सद्गुरू साहिब जी आख दे हाना के जेड़ा ऐसा मनोख है जेड़ा बारी तोर ते तारमिक बढ़िया है पर अंदरूनी तोर ते तारमिक नहीं है और जेड़ा कपड करदा है उस दे कोड़ों चुप वटनी ही ठीक है सद्गुरू साहिब जी आख दे हाना के जेड़ा गुरसिख अरदास कीते तो बिना कोई काम नो जानदा है पावन गुरू बानी दे अंदर बजन हाना कीता लोडिया काम सो हार पह आखी है कारज देश वार सद्गुर सच साखी है सद्गुरू जी साठी उगाही परनवाले ने साठी वकील बनके साठी सहाइता करनवाले या उसे परकार सद्गुरू साहिब जी आखरे हना के जो बिना अरदास काम सिदाव है जीड़ा बिना अरदास कीते तों कोई कम कार देली जन्दा है पेट दिये देना काच मुख पार ते जीड़ा कोई परशाद आदक है सुचंता दे नाल कीता हुया तियार जीड़ा परशादा पानी है उसनों पेट कीते तो बिना जीड़ा किसे भी परकार दा मुख दे वेच परशाद पाउदा है वो गुरू नू चंगा नी लगदा जीमें अपने फौजी गरंथी सिंग जी आये सी उन्हा नू दासने ता सुते से दाख्या के पाई करपान पेट करिया करो जीड़ा शवदा है ओ बोलिया करो के साथगरू साहिब जी आप जी पोग लाओ ते ओ फौजीयां दा फिर पता ही हुन्दा दमाग कितां दा है पर ए साथगरू साहिब जी दे बचन ने के पेट किये बिन कश मुख पाव है जीड़ा परशाद है ओस नो पेट किते तो बिना कोई वी मुख दे वेच जीड़ा परशाद पाउंदा है ऐसा जीड़ा ओ तनखाईया है ओस नो तनखा लगनी चाहिदी है ओस वीर नो कोई सजा लोनी चाहिदी है सद्गुरु साहिब जी अगे दास देहाना के जेड़ी कोई त्यागी होई वस्तु है ग्रेहन जो करे जेड़ा कोई वस्तु दा त्याग कर देवे कोई पिटी जावे वस्तु ओस नो कोई ग्रेहन कर लवे इत्हे पाव कोई गुर्मत दा संकोचमा सिदाथ नहीं है के जे कोई वस्तु किसे दी है ओस नो वरतना नहीं एस तो पाव ए है के जे किसे पुल प लेखे दे नाल किसे दी वस्तु गवाच जावे जहां कोई पूल जावे उसनों अपने कोड रख के ए ना खे के ए मेनू लबी है ए मेरी है जिमें बचपन दे वेच अपन कर दे हुंदे से के कोई चीज लब जानी ते ओ लबे दे नाल ही मालक बन जान दे हैं ऐसा नहीं करना के जेड़ी किसे दी कोई वस्तु गवाजगी होवे कोई पूल गया होवे ओसनों जेड़ा ग्रेहन करता है मानों ओवी तनखाहिया है देना अंत्री अपनी सेज जो रमे सत्गुरू साहिब जी आख़दे हन के अपनी इस्त्री अपनी औरत करवाली तो बिना जेड़ी होर पर इस्त्री है उस देना जेड़ा पोग बिलास करदा है ओवी तनखाहिया है उसनों सजा मिलेगी ऐसे जड़े बचन पाई नंदलाल साहिब जी नो सत्गुरु साहिब जी ने समझावना कीते सत्गुरु साहिब जी किर्पा करन साथे मना दे अंदर इना विचारां दा प्रवेश होगे साथा लोक सुहिया पर लोक सहिला हो जाना करे विचारां करदें तो हुईया बेयन्त पुलां दी खिमा बक्षना जी अखिर्यां पंगतियां पढ़के समापती करना करिये जी त्यागी वास्त ग्रहन जो करे बेनत्री अपने सेज जो रमे वाहि गुरू जी का खालशा वाहि गुरू जी की पते